नमस्कार दोस्तों, Digi Seva चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यदि आपके पास जीएसटी नंबर है, आपने जीएसटी का रजिस्ट्रेशन किया है, मगर आप जीएसटी के नंबर की हमें आवश्यकता नहीं है, हमें उसे कैंसिल कराना है, ये रद्द कराना है, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इसकी पूरी जानकारी दूंगा कि हम कैसे अपने जीएसटी के रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों गवर्नमेंट के नई गाइडलाइन के अनुसार यदि हमारा सालाना टर्नओवर 20 लाख से कम है तो हमें जीएसटी की कोई आवश्यकता नहीं है, हम अपना जीएसटी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल करा सकते हैं। तो आइए हम इसकी प्रोसेस देखते हैं कि कैसे हम अपना जीएसटी कैंसिल करा सकते हैं। सबसे पहले हम इसकी वेबसाइट www.gst.gov.in को ओपन कर लेते हैं। इसके लिए हमें वो आईडी और पासवर्ड की ज़रूरत होगी जो हमने रजिस्ट्रेशन के दौरान क्रिएट की थी। हमारे काफ़ी सारे वीएलई भाइयों के लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि उन्हें अपना जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवाने की आवश्यकता है। तो चलिए हम अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के, कैप्चा कोड डाल के अपना पोर्टल को लॉगिन कर लेते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से पोर्टल पे ये कैंसिलेशन की जो सुविधा है वो अभी एक्टिवेट हुई है। तो चलिए हमारा इस तरह से हमारा जीएसटी पोर्टल लॉगिन हो गया है, हमें अपना डैशबोर्ड दिख रहा है। इसके बाद हम सर्विसेज पे क्लिक करेंगे। सर्विस के बाद रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन में हमें कई सारे ऑप्शन मिलेंगे जिसमें हम application for cancellation of registration पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों हमें एक नया पेज दिखेगा जिसमें हमें हमारी प्रोफाइल ज़ीरो परसेंट शो हो रही है, जिस पे हमें बेसिक डिटेल फिल करनी है। इसके बाद हम save as save and continue पर क्लिक करते हैं। दोस्तों इसके सेकंड टैब में हमें कैंसिलेशन का रीज़न देना होगा कि क्यों हम अपना जीएसटी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि हमारा बिजनेस क्लोज हो गया है या हम टैक्स पे नहीं है या हमारा ट्रांसफ़र हो गया है बिजनेस का, जो भी रीज़न होगा। साथ में ही हम डेट ऑफ कैंसिलेशन पे क्लिक करेंगे। नीचे जो कॉलम बने हुए हैं जिसमें हम अपना जो भी हमारा ट्रांजैक्शन हुआ होगा वो हमें शो करेगा। अगर हमने कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया हुआ है तो हमें अपने सारे कॉलम पे ज़ीरो ऑलरेडी फिल हुआ दिखेगा। इसके बाद हम सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद थर्ड टैब अर्थात वेरिफिकेशन वाले टैब में हम डिक्लेरेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नेम ऑफ ऑथोराइज सिग्नेचरी को सेलेक्ट करेंगे, अपना प्लेस फिल करेंगे। देन हम सबमिट, अगर हम अपना डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा इसको सबमिट करना चाहते हैं तो वो ऑप्शन, अदरवाइज़ हम इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन कोड अर्थात ईवीसी कोड को जनरेट करेंगे, जिसके बाद हमें अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जनरेट मिलेगा, जिसको हम इस बॉक्स पे फिल करके वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे।
वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करते ही हमें हमारे रजिस्टर्ड ईमेल पर हमारे जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन का एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल जाएगा। तो ये रही इजी सी प्रोसेस है दोस्तों, इसके द्वारा आप अपना जीएसटी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो ज़रूर से ज़रूर इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। धन्यवाद।